हेलो डियर इस्टूरेंट्स, स्वागा तब सभी का सक्सेस वर्ल्ड एम सेक्यू चैनल पर तो चलिए आज साम इस्टार्ट कर रहे हैं 12 फार मैं एकजाम 2022 के लिए इंपोर्टेट जी एस कोशन्स को जो की अगले 10 दिनों का क्लास होने वाला है और टोटल 10 प्रेक्टिस सेट आपको प्रवाइड करेंगे और यह प्रेक्टिस सेट काफी इंपोर्टेंट है तो आप 200 प्रेक्टिस सेट को अच्छे से कवर कर लीजेगा तो चलिए आज के सेसन को स्टार्ट करते हैं और जैसे की पता है यह क्लास आपका हर सुभा साड़े छे बजे होगी ठीक है तो सभी लोग जल्दी जल्दी से जूट जाइए तो चलिए सबसे पहला प्रस्ण आपके स्किन परे निमने में योगी कौन सा है पारा, ओजोन, वायू या डी अमोनिया और अगर आपको इन में से किसी भी प्रस्ण का अंसर आता है तो फटा फट से आप लोग लाइप चेट में आंसर देते जाएगा जी बिल्कुल एक का राइट आंसर जो ये बच्चे लाइप चेट में D को दे रहे है उनका बिल्कुल सही जबाब हो जाएगा अमोनिया ठीक है निम्न में से योगिक कौन सा है तो अमोनिया आपका एक योगिक है उप्सण D बिल्कुल सही जबाब हो जाएगा ये कापी इंपोर्टेंट प्रस्ण है तो आप वीडियो में लाश्ट तक बने रहेगा फिर से बोल रहे है आपको दसो प्रैक्टिस सेट को अच्छे से कभर कर लेना है क्योंकि बिहार फायर्मेन की द्रिष्टी से ये दसो प्रैक्टिस सेट आपके एकज्याम के लिए काफी इंपोर्टेंट है दूसरा प्रस्ण है निम्न में कौन सा रसायनिक योगिक है वायू, ऑक्सीजन, अमोनिया या फ्रिडी, पारा चलिए फटापट से लाइप्टेट मांसर कर देंगा आप लोग जी बिल्कुल दूसरे का राइट अंसर जो इवच्छे लाइप्टेट में C को देने उनका बिल्कुल सही जबाब है ये अमोनिया आपका एक रसायनिक योगिक है उप्सन C बिल्कुल सही जबाब है चलिए इस एक साथ आगे बढ़ते हैं अगला प्रसन आपके स्किन परे विद्दूत मरकरी लैंप में रहता है क्या है कम दाप पर पारा रहता है अधिक दाप पर पारा रहता है नियान और पारा यड़ी इनवे से कोई नहीं है जी बिल्कुल तीन का राइट अंसर आपका उप्सन चला देगा एक है साथ क्या जाएगा कम दाप पर पारा रहता है आपका विद्दूत मरकरी लैंप में ओप्सन एस प्रस्ण का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा चलिए इसी एक साथ आगे बढ़ते है अगर आपको इस सेशन अच्छा लग रहा है तो प्लीज सभी लोग दिल से वर सेशन को लाइक कर देंगे चौथा प्रस्ण है एक किलोवाट घंटा का मान कितना होता है चलिए फटाबट से लाइपचेट मान सर्दत जाएगे जी बिल्कुल सभी को गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग तो चलिए चार का राइट अंसर जोई बच्छे लाइपचेट में किसमें उच्चितम उर्जा होती है नीला प्रकास, हरा प्रकास, लाल प्रकास या फ्रीडी पीला प्रकास में चलिए जल्दी जल्दी से अंसर करेंगे जी बिल्कुल पांच का राइट अंसर आपका ताकि बिहार फायरमेंस रिलेटेट एक भी इंपोर्टेंट क्लास आपसे मिशना हो तो चलिए इस इक साथ आगे बढ़ते हैं अगला प्रकास इसके पर प्रकास की गति किसके बीच में जाते हुए नियुनतम होती है जी बिल्कुल प्रकास को नली में कैसे पईदा करते है जी बिल्कुल किसी भी प्रकास में थोड़ा भी डाउट होता है तो तुरंत आप कमेंड बॉक्स में पूछिए जी बिल्कुल शाथ का राइट अंसर अप का ओप्सन बी के साथ चलाज़ागा तन्तु को गर्म करके जी हाँ ये क्लास अप का हर सुवे साड़े छे बजे होगी ठीक है और ये अगले दस दिनों तक होने वाली है जोकि 10 प्रक्टिस सेट होगा अगला प्रस ने अब तन लेंस हमेशा किस प्रकार का प्रतिविम बनाते हैं चलिए इसका अंसर करेंगे जी बिल्कुल आट का राइट अंसर अप का ओप्सन चलाज़ेगा बी के साथ आभासी प्रतिविम चलिए इस शिक्सद आगे देखते हैं अगला प्रस ने एक फैदम ब्राबर होता है जी बिल्कुल नो का राइट अंसर अप का ओप्सन C के साथ आज़ेगा एक पॉइंट एटी किलो मीटर ठीक है एक दसमल लबसी किलो मीटर अप्सन C बिल्कुल करेंट अंसर है नेक्ट कोशन है उत्री वर्तन का सिदान प्रतिपादित किसने क्या था जी बिल्कुल दस का राइट अंसर अप का ओप्सन D के साथ आज़ेगा डी ब्रेज ने अप्सन D बिल्कुल सही जबाब है अगला प्रस्ण है निवन में से कौन सा मनुस में अपसेसी अंग नहीं है जी बिल्कुल सभी को गुड मॉर्निंग चलिए फटापट से लाइफ चेट मांसर देंगे तो चलिए 11 का राइट अंसर अप का ओप्सन C के साथ रजगा कर जाएगा सामने वाले चप्टे दांत ये मनुस के अपसेसी अंग नहीं है अप्सन C बिल्कुल सही जबाब है अगला प्रस्ण आप के स्किन पर एक मेगा वाट घंटा ब्राबर होता है चलिए फटाबाट सांसर करेंगे और जितने भी लोग सेसन को वाच कर रहे है प्लीज सभी लोग एक बार एक सेसन को सेर कर देंगे जी बिल्कुल बारा का राइट अंसर आपका ओप्सन चला देगा किसके साथ बारा का डी हो जाएगा 4.2 x 10 to the power 9 जूल ठीक है एक मेगा वाट ब्राबर होता यानिकी एक मेगा वाट घंटा ब्राबर ऑप्सन टी बिल्कुल सही जबाब है काफी most important प्रस्ण है तो आप वीडियो में लाश्ट तक बने रहेगा अगला प्रस्ण है पाइरेक्स काच को अधिक सामर्त बनाने के लिए निम्न में से क्या उतरदाई है इसका सही जबाब है option C हो जाएगा लेड ऑक्साइट है के 13 का C बिल्कुल सही जबाब है चलिए इस इक साथ आगे दिखते है अगला प्रस्ण है निम्न में से किसे यस्ट पूस्वक कहते है चलिए फड़ा बढ़ सामर्त करेंगे जी बिल्कुल 14 का राइट आंसर आपका option B के 17 जिंक ऑक्साइट ठीक है option B बिल्कुल करेक्ट आंसर है किसे खोजा था यानि कि question बोला जा रहा है कि परमानविय नाविक का खोज किस ने किया था ठीक है यहाँ पर question मिस्प्रिंटिंग टाइप हो गया है परमानविय होगा ठीक है तो बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा जी बिल्कुल 16 का राइट आंसर जोई बच्चे ए को दे रहे बिल्कुल सही जबाब जागा रधर फोड ने खोजाता परमानविय नाविक को अगला प्रसन स्किल परे किसके दुआरा अनुवान सिक्ता के विज्ञान को अनुवान सिकी कहा गया फटा पटस आंसर करेंगे और सेशन के लाष्ट में अपना स्कोर जरूर देंगे कि आपने कितने कोशनस का सही सही जबाब किये हैं जी बिल्कुल 17 का जोई बच्चे लाइप चिच में क्या दे रहे हैं 17 का D को उनका बिल्कुल सही जबाब होजगा बेट सन ठीक है इसका सही जबाब होजगा आपका उप्चन A 71 परसेंटेश ठीक है उप्चन A बिल्कुल सही जबाब है चलिए इस इक साथ आगे देखते हैं अगला प्रसन स्किन पर निवन में कौन सा कम्रे के तापकर्म पर द्रभ है लिथियम सोडियम फ्रेंसियम या डिसीरियम उप्चन C बिल्कुल सही जबाब है फ्रेंसियम हो जयगा उप्चन C बिल्कुल करेक्ट आँसर हो जयगा नेक्स्ट कोस्टन स्किन पर वंस गत्यकी क आई क्या है चलिए जल्दी जल्दी सेटे जाएंगा आँसर जिबल्कुल 10 का राइट आउसर आपका उप्चन चला चलिए इसका आंसर करेंगे जल्दी से, जी बिल्कुल 21 का राइट आंसर है, एक के साथ राज़े आज़ेगा करने पल्लाव पेस यहां, ठीक है, ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर है, नेक्स्ट कोशन है, तीन पीन बिजली के पलग में सबसे लंबी पीन को जोड़ना चाहिए, आधार के सीरे से, सजी सीरे से, उदासीन से, या किसे भी सीरे से, जी बिल्कुल इसका राइट आंसर है, एक के साथ राज़ेगा, अधार के सीरे से, अगला प्रसन है, विकास की प आंसर हो जाएगा, अगला प्रसन आपके स्कुन पर है, क्या है, पािरो मिटर का परियोग करते हैं, कि स्कुन आपने मे, गहराईम आपने में, आधरतान आपने में, या धी उचाहिन आपने में, बिल्कुल पत्चीछ का राइट आंसर आपको ओप् устन C के साथ लगा, वांस्की का पिता का जाता है साही जवाब है option C ग्रेगर जोहान मेंडल को ठीक है option C बिल्कुल साही जवाब है अगला प्रस्ण स्कीन परे सन 1969 के क्रित्रिम रूप से DNA को संसलेशित करने हैं तु पुरुसकार किसको मिला था साही जवाब है option A कौर्ण बर्गेखो option A प्रस्ण का बिल्कुल सही जवाब है चलिए सिखसत आगे देखते हैं अगला प्रस्ण स्कीन परे परकास छोटे छोटे कनों से मिलकर बना है जिसे कहते हैं परमानू, निट्रोन, पोजिट्रोन या डी फोटोन काफी most important प्रस्ण है चलिए इसका right answer देंगे जिबिल्कुल जो वच्छे live chat में 29 कड़ी दे रहे उनका बिल्कुल सही जवाब हो जागा फोटोन option D बिल्कुल सही जवाब है अगर आपने अभी तक session को like ने किया है इसका right answer आपका option B के साथ लगा इसकी वास्तवी गहराई से कम ठीक है option B बिल्कुल सही जवाब है ठीक है इसकी गहराई क्या है इसकी वास्तवी गहराई से कम दिखाई देगा option B बिल्कुल correct answer है next question है एक अंत्रिक्ट जात्री को अंत्रिक्ट में आकाज कैसा दिखाई देगा जी बिल्कुल इसका right answer आपका जोई बच्चे लाइप जित में जलिए फड़ा पट से दिजिए डी बिल्कुल सही जवाब हो जाए क्या हो जाएगा अगला प्रसन आपके इसकुन पर है वीकिरन की कन प्रकृति के पुष्टि किस से की जाती है चलिए जी बिल्कुल इसका right answer आपका 32 का क्या ज़ेगा बिल्कुल सही जवाब है काफी most important प्रसन है तो वीडियो में लाश्ट तक बने रहेगा बिस से आपको छोड़के नहीं जाना है और दसो प्रक्टिस सेट को आपको अच्छे से कबर कर लेना है 33 प्रसने photon किसकी मुल्भूत यूनिट है चलिए फटापट संसर करेंगे जी बिल्कुल 33 का राइट अंसर जोई बच्चे लाइपट में एक हो दे उनका बिल्कुल सही जवाब है प्रकास की ठीक है option A बिल्कुल सही जवाब है अगला प्रसने किसी तारे के रंग पता चलता है उसके भार का आकार का ताप का याड़ी दूरी का अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लेंगे और साथ में बेल आइकन को भी प्रेज कर लेंगे जी बिल्कुल 35 का राइट अंसर आपका उप्सन C के साच रज़े है क्या ज़ेगा ताप का ठीक है किसी तारे के रंग से क्या पता चलता है उसके ताप का पता चलता है उप्सन C बिल्कुल सही जवाब है अगला प्रसने फोटो क्रोमेटी कांच में किसकी उपस्तिती के कर रंग होने का गुंधर्म होता है काफी मोश्ट इंपोर्टन प्रसने चलिए इसका अंसर करेंगे जी बिल्कुल 36 का जोई वच्चे डी को दे रहे उनका बिल्कुल सही जवाब होज़ेगा रजद क्लोराइड अगला प्रसने कांच प्रबलित प्लास्टिक बिनाने के बिल्कुल करेक्ट आंसर है रेशा कांच अगला प्रसने निमन में से कौन सा विद्धूत का चालाख है चलिए फटाक सांसर करेंगे काफी इंपोर्टन प्रसन देगे रबड सुद जल लवन जल या डी बेंजीन जी बिल्कुल जोई बच्चे 38 का ओप्शन नमर क्या दे बिल्कुल सही जबाब है लवन जल ऑप्शन सी बिल्कुल सही जबाब देगा क्या देगा लवन जल चलिए आगे बढ़ते हैं अगला प्रसने चुम्बक बनाने के लिए किस मिस्ट धातु का परियोग किया जाता है चलिए फटापट सा अंसर देंगे जी बिल्कुल 49 का जो ही बच्चे लाइब केक में सी को देरें उनका बिल्कुल सही जबाब है ल किनो अगला प्रसने चालक का विद्यूत परतिरोध किस से सोतंतर होता है या आज की सेशन का आखरी प्रसने चलिए इसका आंसर देंगे अगर अगर आपने अभी तक सेशन क को लाइक ने किया है तो प्लीज सभी लोग सेशन को लाइक कर देंगे जी बिल्कुल 40 का राइट अंसर आपका बी के साथ लाजएगा दाब ठीक है ओप्शन भी बिल्कुल सही जबाब है तो आज के सेशन में टोटल 40 प्रसनों को रखा गया था यह 40 के 40 प्रसन काफी